Hello everyone, welcome back to my new vlog. कैसे हैं आप सभी? होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ गाइस। एंड uh, मैं हूँ अंतरा, मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल Youtuber Antra पे गाइस। तो good morning everyone again. And आज दिन है मंगलवार, तो सुबह उठ के सबसे पहले सोचती हूँ कि कैसे बेटे का टिफ़िन जो है वो तैयार कर दूँ, क्योंकि रात भर में तो मेरा ठीक से सोना होता नहीं है, जिस वजह से सुबह जब मैं उठती हूँ ना तो मेरा बिल्कुल भी सर में ना दर्द करते रहता है, क्योंकि आपकी नींद पूरी नहीं होती तो फिर कोई काम करने में मन नहीं लगता। लेकिन मन लगे या ना लगे, मन तो लगाना ही होगा। <coughs> और मेरा खांसी भी देख सकते हैं। अभी इन दिनों मैं काफ़ी ज़्यादा परेशान थी और बहुत ज़्यादा परेशान थी काम को लेके अपने एंड बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मैं हर बात तो सोशल मीडिया पे नहीं बता सकती। ऑब्वियसली मैं हर बात तो शेयर करती हूँ आप लोग के साथ, मेरा दुख, मेरा सुख, मेरी नींद, मेरी चैन, सब कुछ शेयर करती हूँ, बट कुछ ऐसी बातें होती है जो मुझे प्राइवेसी के साथ रखना पड़ता है। सो वक्त आने पे आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। एंड अभी थोड़ा सा परेशान हो गई थी बिकॉज़ थोड़ा सा टेंशन हो गया था चीज़ों को लेके। अभी शादी का समय है ना, मतलब आप एक दिन अच्छे हो तो अच्छी बात है, एक दिन कट जाता है तो लगता है कि हाँ एक दिन कट गया, ऐसी वाली चीज़ है। एक दिन ऐसी मतलब ऐसी अभी अचानक से हस्बैंड के ऑफिस में उनके साथ काम करते थे, तो उनके बारे में फ़ोन आता है कि वो उनको अचानक से हॉस्पिटल में एडमिट किया गया, उनकी वाइफ फ़ोन की। तो वो दीदी का टेंशन सुन के मेरा मतलब कि उनसे मैं काफ़ी ज़्यादा वो दीदी से अटैच हूँ, मेरा वो दीदी से काफ़ी ज़्यादा मैं उनके कांटेक्ट में हूँ और मुझे बहुत प्यार करती है एंड मुझे बहुत मानती है वो। तो मैं मुझे जैसे ही पता चला ना कि मतलब ऐसे भैया बीमार हो गए हैं, तो मुझे ना काफ़ी टेंशन सा हो गया। फिर मेरे को तो ये लग रहा था भाई क्या टाइम है, मतलब सुबह से एकदम बिल्कुल ठीक थे, शाम को वो ऑफिस से घर गए और घर जाते ही उनको मतलब हार्ट अटैक आ गया एंड मतलब बहुत सारी चीज़ थी कि उनको अटैक आया एंड वो फिर एडमिट हुए और हस्बैंड भी मतलब उसी टाइम पे रात में ही चले गए थे वहाँ हॉस्पिटल में। ये सारी चीज़ें चल रहा था। तो वही कहते हैं समय जो है ना अभी बिल्कुल अ, सही नहीं है। अ, कब क्या होता है ना सच बताऊँ पता नहीं चलता। इसलिए आई थिंक हमें अपने लाइफ में हमेशा खुश और अपनी फैमिली के साथ हंसी खुशी रहना चाहिए। वो अलग बात है कुछ फैमिली रहते नहीं है, वो एक अलग चीज़ है, बट आई थिंक मुझे लगता है सब कुछ सही होना चाहिए लाइफ में। तो यही सारी चीज़ें हैं। परेशान हूँ इसलिए दो दो चैनल्स पे अपडेट नहीं कर पा रही थी वीडियो, बट चलिए वो ठीक है अभी, उनका मतलब वो जो भैया एडमिट हो गया था ना वो ठीक है, उनकी वाइफ से मेरा बात भी हुआ सुबह में, तो वो बिल्कुल ठीक है। मैं तो हॉस्पिटल नहीं जा पाई थी बच्चे की वजह से, बट हस्बैंड गए थे, हस्बैंड वहाँ रात भर रहे थे, फिर वो रात पे आए थे। तो अच्छा लगा कि चलो भैया ठीक हो गए, थोड़ा अब टेंशन कम हो गया, क्योंकि भाई जब घर में एक इंसान को अगर कोई भी दिक्कत हो जाता है ना तो भाई पूरा परिवार जो है ना काफ़ी टेंशन में हो जाता है। सो यहाँ पे मेरी शाम को दूध बना के दे रही थी और उसके बाद मुझे खाना बनाना था हॉस्पिटल भेजने के लिए। तो यहाँ पे मैं ना सोची कि पहले हस्बैंड को चाय बना के दे देती हूँ, उसके बाद हॉस्पिटल जाने के लिए भेजने के लिए खाना बनाऊँगी, क्योंकि दीदी का ना जैसे फास्टिंग था उनका तो फास्टिंग था और सब लोग हॉस्पिटल में ही हैं तो मैं सोची चलो खाना बना देती हूँ फटाफट से। तो बस तीन चार जन लोगों का ही खाना बनाना है तो मैंने कहा कि पहले चाय बना लेती हूँ, चाय बना के हस्बैंड को दे देती हूँ। रंजना आ गई थी तो उसको बोली झाड़ू पोछा बर्तन तब तक कीजिए आप, क्योंकि मेरे पास थोड़ा सा काम है। तो रंजना झाड़ू पोछा बर्तन करके जैसे ही जाएगी वैसे ही मैं लग जाऊंगी अपने बाकी के काम में और फटाफट से मैं अपना काम जो है निपटाने लगूँगी, खाने पीने का ये सारी चीज़ें। और मैं ना पता है ब्लॉग शूट करने का ना कभी-कभी मन भी नहीं करता है क्योंकि इतने सारे टेंशन परेशानी के बीच में, लेकिन आपका जो काम है वो आप नहीं छोड़ सकते हो, चाहे जितना भी परेशानी हो कुछ भी हो, क्योंकि मेरा जो ये यूट्यूब का काम है इसके थ्रू मेरा बहुत कुछ चलता है, मेरे घर का बहुत कुछ चलता है। ऐसा नहीं कि मेरे सिर्फ हस्बैंड जॉब कर रहे हैं तो उसी से मेरा सब कुछ चल रहा है, नहीं, मेरे यूट्यूब से मेरा बहुत कुछ चल रहा है, मेरे आगे फ्यूचर के लिए बहुत कुछ चलता है, तो मैं इस चीज़ को भी बंद नहीं कर सकती हूँ। मैं कितनी भी टेंशन में रहती हूँ, कितनी भी बीमार रहती हूँ, बट मैं अपने चैनल्स पे एक्टिव रहती हूँ, because अगर एक्टिव नहीं रहूँगी तो कुछ नहीं होने वाला। एंड उसके बाद मैंने बनाई थी यहाँ पे पनीर की सब्ज़ी और उसके बाद आलू बैंगन की सब्ज़ी और उसके बाद मैंने बनाया था पूड़ी और चावल, बस इतना सा खाना बनाया था। और सोची थी दाल भी बना लूँ, लेकिन फिर हस्बैंड बोले कि नहीं रहने दो, मुझे लेट हो रहा है, जल्दी जल्दी करो। तो फिर जल्दी जल्दी मैंने किया और सारा खाना को फिर मैंने पैक भी कर दिया था। तो ये चावल जो है, चावल मैंने बना दिया था। मैंने कहा कि चावल बना देती हूँ क्योंकि कल दीदी का फास्टिंग था उनका, जिनके हस्बैंड कैसा हुआ है ना, उनका कल फास्टिंग था। तो फास्टिंग के बाद ना ये पूड़ी उड़ी खाने का तो मन ही नहीं करता है, चावल ही खाने का <laughs> मन करता है, इसी वजह से भेज दी। बट ये है कि भैया आप ठीक है तो हम लोगों को भी बहुत अच्छा लगा कि चलो भैया आप ठीक है और सेफ़ है और अच्छे से हैं, तो वो चीज़ें अच्छी लगी। अभी वो और दो तीन दिन हॉस्पिटल में रहेंगे, उसके बाद डिस्चार्ज होके घर आ जाएंगे। तो बस हनुमान जी की कृपा से यही प्रार्थना है कि सब लोग सही से रहें, सब लोग अच्छे से रहें, क्योंकि कहीं भी कुछ भी सुनो ना तो मन बहुत ज़्यादा घबरा जाता है। सोचते हैं कि बस लाइफ में क्या चल रहा है, कब क्या हो जाए, आजकल के टाइम पे कुछ भी समझ में नहीं आता है। सो, यहाँ पे जितने भी बेडशीट है, मैं वो पहले सोची कि बेडशीट को झाड़ लेती हूँ, सोची पहले बेडशीट को ना निकाल लेती हूँ और उसके बाद मैं वो कर दूँगी, मतलब बेडशीट दूसरा लगा दूँगी। फिर मैंने कहा नहीं कल मुझे हेयर वाश करना है क्योंकि मैं अभी पीरियड में हूँ, तो मैंने कहा कल मुझे हेयर वाश करना है तो आ, मैं कल ही बेडशीट जो है वो चेंज करूँगी। और ये जो है ना पूजा जो आप देखिए ना वो पतिदेव की हैं, क्योंकि मंगलवार है तो उनका मंगलवार को फास्टिंग रहता है, तो इसीलिए पतिदेव ही पूजा पाठ जो भी हो है वो भी वही की है। मैं आ गई थी यहाँ पे कि बेड को झाड़ लेती हूँ, झाड़ के अच्छे से बेड जो है बेडशीट है यही वाला ना लगा देती हूँ। और जैसा मैंने आपको पिछले ब्लॉग में बताया ही था कि अब हम लोग शिफ्टिंग करने वाले हैं यहाँ से, यहाँ से हम दूसरी जगह जाने वाले हैं, तो वो घर भी मैं आप लोग के साथ जल्द ही शेयर करूँगी। और मैं गई भी थी कल सब कुछ देखने वेखने जो भी है, जो भी सारी चीज़ें हैं तो मैं वो भी घर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि इस घर में मैं जाने वाली हूँ। बातें तो बहुत सारी है बट बहुत सारी बातें जो होती है ना प्राइवेसी के साथ रखना पड़ता है। वक्त आने पे आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और बस यहाँ पे मैंने बेडशीट जो है वो लगा दिया है, ये बाकी जो है इनको फोल्ड कर देंगे। अभी रिशांक का भी आने का टाइम थोड़ा सा हो ही जाएगा क्योंकि बाकी सारे काम करते करते मुझे हो गया था लेट और जो भी खाना पीना था हॉस्पिटल के लिए मैंने भेज दिया पैक करके, हस्बैंड लेके चले गए हैं। अब शाम का देखते हैं, शाम को दीदी को मैं बोली हूँ कि मतलब खाना बना के शाम को भी भेज दूँगी। दीदी बोली मैं बताऊँगी वैसा करना, तो फिर वो जैसा बताएँगी बोलेंगी तो मैं शाम को भी खाना बना के रात का खाना भेज दूँगी, क्योंकि होता क्या है ना बाहर का खाना ना मन ही नहीं करता खाने का और बिल्कुल भी मन नहीं करता। वहाँ पे वो जिस जगह पे हॉस्पिटल भी है ना उस जगह पे I think मेरे को लगता नहीं कि उतना कुछ खाने पीने वाला सिस्टम होगा। अ, क्योंकि मैं गई थी, मेरा जब डिलीवरी था ना तो मैं मैं गई थी पूर्णिया, तो वहाँ आसपास में हॉस्पिटल्स में है बट उतना मुझे खाने पीने का चीज़ें ना सही नहीं लगता। तो बस यहाँ पे मैंने बेडशीट ठीक किया, फिर सोफ़े को ठीक किया और यहाँ पे ना दिन में भी ना मच्छर जो कहते हैं ना ओवर टाइम करते रहता है, तो मच्छर दिन में भी ओवर टाइम करता है, इसलिए मुझे इसको लगा के रखना पड़ता है क्योंकि मेरे छोटे वाले बाबू को मच्छर काट लेता है ना वो रोना शुरू कर देता है। और अभी इस सेंटर टेबल को बस मैं अच्छे से क्लीन कर लूँगी और उसके बाद उस रूम में थोड़ा सा झाड़ झूड़ कर लेना है, बस यही करना है। उसके बाद मैं सीधे नहाने चली जाऊँगी क्योंकि नहाई नहीं हूँ ना, लेट हो गया तो सर में एकदम दर्द हो रहा है, मन कर रहा है कितना जल्दी मैं नहा लूँ, क्योंकि मैं सोची ना पहले सारा काम कंप्लीट कर लेती हूँ उसके बाद ही नहाऊंगी। <laughs> और इसी वजह से ना आप लोग के साथ ये ब्लॉग शेयर करने में भी ना टाइम लग जाता है। हाँ, पहले मैं क्या करती थी, एक दिन पहले ब्लॉग बना लेती थी, लेकिन आजकल मेरे साथ ना स्यापा हो गया कि मैं सेम डे ही ब्लॉग बना रही हूँ, सेम डे ही शेयर कर रही हूँ। सो ऐसा हो जाता है। और यहाँ पे मेरे छोटे वाले बाबू को देख के मैं जो करती हूँ ना ये देखता है कि मम्मी क्या कर रही है। गाइस ये इतना सामान का नुकसान करता है ना कि मैं आपसे क्या बताऊँ, बहुत नुकसान करता है ये, बहुत ज़्यादा। इसने अभी रिसेंटली क्या नुकसान किया है ना मैं आपको क्या ही बताऊँ। खिड़की का, खिड़की जो है उसका शीशा तोड़ दिया, एक बार मेरा जो आर्टिफिशियल गमला है बड़ा वो तोड़ दिया। तो ये बस तोड़ ही फोड़ ही रहा है, जब से आया तब से <laughs> तोड़ ही फोड़ ही रहा है। रिशांक ऐसा नहीं था। तो अभी मैंने बस ये टीवी पे थोड़ा डस्ट था, ये सबको मैंने साफ़ कर लिया। टीवी तो मेरे घर में बहुत कम ही चलता है क्योंकि टीवी लगाने के टाइम पे ना टीवी थोड़ा हाइट पे लग गया, मतलब थोड़ा ज़्यादा हाइट पे लग गया टीवी। तो अभी हम लोग जहाँ पे शिफ्ट होंगे ना वहाँ पे सोचा है कि टीवी थोड़ा नीचे की तरफ लगवाएंगे कि बच्चे उच्चे देखने में रहेगा, तो ऐसे गले करके ना गला में ना दर्द हो जाता है।
और उसके बाद ये सारे बुक्स है, कॉपी है, ऑब्वियसली सांग का ही है। पढ़ता जितना नहीं है उतना तो पूरा बुक्स कॉपी हमेशा ऑल टाइम उसका फैला हुआ ही देखिएगा। और मैं दिन भर उसका अरेंज करती रहती हूँ और वो तो पूरे दिन भर फैलाते रहता है। और ये सारे ये जितने भी कपड़े वपड़े हैं जो फोल्ड ही है सारे, लेकिन इधर उधर ना छोटा वाला बाबू बिखरा देता है। तो ये सारी चीज़ों को मैं रख देती हूँ और आज का जो ब्लॉग है इसी के साथ एंड करूँगी और आप लोग के साथ मिलूँगी नेक्स्ट ब्लॉग में। आप लोग कैसे हैं कमेंट करके बताइएगा। अगर मेरी वीडियो आप लोग को थोड़ी सी भी अच्छी लग रही होगी, अगर चैनल पे न्यू होंगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा जिससे मेरा नोटिफिकेशन आप सबके पास जाएगा। बहुत लोग बार बार कभी कभी बोलते हैं आपका नोटिफिकेशन नहीं आता है, तो जब आपको ऐसा लगता है कि मेरा नोटिफिकेशन नहीं आता है ना, उस टाइम पे आप मेरे को अनसब्सक्राइब करके सब्सक्राइब कीजिएगा तो आपको फिर नोटिफिकेशन आने लगेगा। या तो फिर आप बेल आइकन प्रेस नहीं करते जिससे आपको नोटिफिकेशन नहीं आता है। सो, चलिए आप लोग से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then comment, subscribe to my channel YouTuber Antra guys. Bye bye, take care, love you all and thank you so much for watching my video.